रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह जी ने किया। इसका समर्थन राज्यसभा में भारतीय जनता पार्टी के नेता, देश के वाणिज्य और शिल्प मंत्री आदरणीय पीयूष गोयल जी तथा हरियाणा के आदरणीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी ने किया। मित्रों, मोदी जी की सरकार को आठ साल इस बीच में पूरा हुआ है। इस आठ साल की एक प्रकार से जो गवर्नेंस आउटकम निकला है, उसकी दो प्रमुख अनेक आउटकम के उपलब्धि हैं, लेकिन दो प्रमुख आउटकम एक चैलेंजिंग पीरियड के अंदर, जब 2019 में सेकेंड टाइम हम लोग सेवा करने का मौका पाए, कुछ महीनों के बाद विश्व को कोरोना की संकट में संकट झेलना पड़ा। पहले पाँच साल और अभी तक का तीन साल में, जैसे मैंने कहा, गरीब कल्याण एक प्रमुख उपलब्धि, ऐसे इतिहास रहा है। सरकारें वादे करते हैं, नारा देते हैं, लेकिन उसको इम्प्लीमेंट करना और उसकी प्रमाण आधारित एविडेंस बेस्ड आउटकम आज देश के सामने है। तेरह में हम लोगों ने गरीब ही हमारी प्रायोरिटी रहेगा, ऐसे देश के सामने मोदी जी ने वादा किया था। 2014 मई में एनडीए की नेता चुनने के उपरांत पहला भाषण की कमिटमेंट, मेरे सरकार गरीबों के प्रति समर्पित रहेगा, महिला, युवा, आदिवासी, दलित, वंचित वर्गों के लिए समर्पित रहेगा, ऐसे वादा किया था। आज आठ साल के बाद जब उसकी हम रिपोर्ट कार्ड आज कार्य समिति में हमने एक प्रस्ताव प्रस्ताव के रूप में प्रधानमंत्री जी का गवर्नेंस मॉडल को इस कार्य समिति ने सराहना किया। एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट, प्रधानमंत्री आवास योजना, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, सौभाग्य के नाम पे इलेक्ट्रिसिटी पहुंचाना, हर घर नल में जल, पाइप वाटर सिस्टम, जनधन में बैंक खाता खुलाना, मुद्रा योजना को इम्प्लीमेंट करना, और अभी-अभी कोरोना के समय में देश की 80 करोड़ आबादी को <coughs> प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना की कवरेज में लाना, जिसके कारण अगर मैं आपको ये स्टैटिस्टिक्स आपके सामने पुरानी है, फिर भी उसको मैं अगर आपके सामने उल्लेख करूंगा, लगभग दो लाख साठ हजार करोड़ रुपया की स्पेंडिंग पे पिछले 25 महीने से कार्यक्रम चालू हो रहा है। दुनिया के अंदर जब इन्फ्लेशन एक अपने आप में पिछले कई दशकों के अंदर उन देशों की पीक पे है, उस समय में भारत की चेंजिंग जियोपॉलिटिकल सिनेरियो के साथ-साथ विश्व की इस विषम परिस्थिति के साथ-साथ भारत में गरीबों की चिंता हमारी सरकार की प्रायोरिटी रही है। हर एक कदम, हर एक बड़े फैसला, हर एक साहसिक फैसला भारत की गरीबों को ध्यान में रखते हुए मोदी जी ने किया, इसलिए कार्यकारिणी ने उनको सराहना किया, उनका अप्रिशिएट किया, उनकी नेतृत्व शैली को, उनकी दूरदृष्टि को। ऐसे ही मित्रों, आज कोविड की उपरांत भी देश की फाइनेंशियल स्टैटिस्टिक्स बहुत ही उत्साहजनक हैं। 2021-22 में 8.7% की विकास दर आपके सामने है। इस बीच में देश की एक्सपोर्ट बढ़ी है, देश के अंदर एफडीआई ज़्यादा आई है, देश में अनेक ऐसे निर्णय किया गया है, जीएसटी से लेके पीएलआई तक। पिछले 8 साल में ऐसे अनेक इंस्ट्रूमेंट बनाया गया है जिसमें भारत आज दुनिया की सिक्स्थ रोबस्ट इकोनॉमी के नाम पे स्थापित कर पाई है और इस देश आत्मनिर्भर भारत की कल्पना प्रधानमंत्री जी ने देश के सामने रखा है। आने वाले 25 साल में अमृत काल में हम दुनिया की एक ताकतवर महाशक्ति के नाम पे उभरें, इसलिए जो संबंधित जो आवश्यक अर्थनैतिक पैरामीटर्स को ठीक करना, एक चरित्र के दृष्टि से रिफॉर्मिस्ट गवर्नमेंट, डिसाइसिव गवर्नमेंट, जो विरासत हमको मिला था 14 में, जिस लिगासी को हमने इनहेरिट किया उसको हमने भूलना नहीं चाहिए।
पॉलिसी पैरालिसिस से आज moving towards a double digit growth, it's not a far distance. ये सारे जर्नी बड़े लोगों के आशीर्वाद से हुई है, लोगों की कॉन्फिडेंस के कारण हुई है। 100 लाख करोड़ की गति शक्ति इंफ्रास्ट्रक्चर नेटवर्क, जिसमें देश की रोजगार, देश की कॉमन फैसिलिटी, ये केवल एक इन्वेस्टमेंट की कल्पना नहीं है। इन्वेस्टमेंट के अंदर ईज डेवलप करना, इसलिए इन्वेस्टमेंट आना, इस प्रकार की देश एक एम्बिशियस प्लानिंग को लेकर आज आगे जा रहा है। मित्रों, इस प्रस्ताव में और एक विषय के कारण हमने हमारी वैश्विक नेतृत्व के अंदर प्रधानमंत्री की जो ग्राह्यता बढ़ी है, उसकी एक प्रमुख उदाहरण है कोरोना मैनेजमेंट। विश्व की मजबूत अर्थनीति आज डोलड्रम्स में है। उस रा-, उन उन देशों की समस्या, विशेष करके हेल्थ केयर समस्या, जो लोग बड़े आत्मविश्वास के साथ अपने हेल्थ केयर सिस्टम के ऊपर नाज रखते थे, वो सारे आपके सामने हैं। उसकी पैरेलल में आज मैं एक पैरेलल अगर आपके सामने रखूं, देश के अंदर पोलियो वैक्सीन लगाने में तीन डिकेड्स लगा था, तीस साल लगा था। उसकी कंपैरिजन में डेढ़ साल के अंदर हमने देश की लगभग आबादी को टीका लगाया है। 191 डोजेस ऑफ वैक्सीन, और वो एक भारत में बनने वाला वैक्सीन। इस, ये हमारी देश की सामूहिक इच्छा शक्ति की प्रतिफलन है। मित्रों, सारे विषय को ध्यान में रखते हुए आज कार्य समिति ने प्रधानमंत्री जी की नेतृत्व को, प्रधानमंत्री जी की दृष्टि को, प्रधानमंत्री जी की निर्णय शक्ति को, जिसमें जो वादा हमने किया था, इसलिए मैंने कहा कि हम कोई नई बात नहीं कहे हैं, सबके साथ सबकी विकास, सबका विश्वास और सभी के लिए प्रयास, यह हमारी सरकार की गवर्नेंस की पद्धति रही है, नया प्रोसेस रही है। उसी को लेके आज आर्थिक और गरीब सं-, कल्याण संकल्प प्रस्ताव प्रधानमंत्री जी की नेतृत्व को आदर करते हुए, उनको स्वीकृति देते हुए, उस मॉडल को एक ग्लोबल मॉडल आज बन चुकी है, उसी लिए हम सभी की नाज है। भारतीय जनता पार्टी ने आज उसी प्रकार की एक प्रस्ताव अभी-अभी पारित किया है।
मित्रों नमस्कार। अपने बीच सवाल विषय से संदर्भित ही रहेंगे। मेरा ईटीवी भारत के कृतेश्वर जी से आग्रह होगा।
सर सर एक सवाल है और एक फीडबैक भी है। एक सवाल है, एक फीडबैक भी है। जनधन खाते तो खोल दिए, लेकिन बैंक जो मिनिमम बैलेंस पे पैसे काट रहे हैं उसको लेकर लोग बहुत परेशान हैं। क्या ये आपके संज्ञान में है?
नहीं, मैं आपकी फीडबैक को आदर के साथ ले रहा हूँ, ये कोई नई फीडबैक नहीं, पुराने फीडबैक। बैंक एक व्यवसायिक संगठन है, वो अपने कारोबार करेगा, लेकिन जनधन खाता की प्रमाण पिछले कोरोना की क्राइसिस समय डेढ़ हजार रुपया महिलाओं के खाते में सिमलेस पहुंचना। मैं पेट्रोलियम विभाग के काम कुछ समय देख रहा था, डीबीटी सक्सेस होने के प्रमुख कारण है जनधन खाता। मैं आज शिक्षा विभाग के काम देख रहा हूं, स्कॉलरशिप पोर्टल उसी से जुड़ा हुआ है, जनधन खाते से जुड़ा हुआ है। जनधन खाता is a global model today.
Brajmohan Singh Sadhana,
Sir, मेरा सवाल सर ये है कि तेलंगाना में यहाँ पे आपकी दो दिवसीय कार्यकारिणी बैठक हो रही है, पूरे दिग्गज नेता मौजूद हैं यहाँ पे, आप स्वयं यहाँ मौजूद हैं, पूरा देश के प्रधानमंत्री मौजूद हैं। बगल में स्टेट है कर्नाटका, जहाँ पे आप लोग सत्ता में हैं, लेकिन ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे पूरी मेहनत झोंक दी। तो क्या तेलंगाना या आंध्रा को लेकर के आप में थोड़ा कोई भय है या यहाँ पे इतनी मेहनत झोंकने की जरूरत क्यों पड़ रही है?
हमने तो अभी प्रस्ताव के बारे में आपसे चर्चा कर रहे हैं।
Neeraj Pandey ABP,
sir, आज केसीआर साहब ने आज यहाँ पे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, कार्यक्रम किया। उन्होंने कहा कि श्रीलंका का जो हाल है वो हमारी वजह से है और आप श्रीलंका के सेल्समैन बन गए हैं, देश का अपमान कर रहे हैं।
देखिए, किसी की अनसिविलाइज प्रश्न की मैं उत्तर देना उचित नहीं मानता हूं। देश एक फेडरल स्ट्रक्चर में विश्वास रखने वाला देश है, मेरे पास उसके लिए कोई शब्द नहीं है।
Shailendra DD news,
sir, जैसा कि अध्यक्ष जी ने अपने संबोधन में कहा उद्घाटन सत्र में कि हम सकारात्मक राजनीति कर रहे हैं बीजेपी, और जिस तरह से अब कोरोना में दुनिया ने देखा कि भारत आगे बढ़ रहा है, लेकिन कुछ राजनीतिक दल, विपक्ष खासतौर पर एक नकारात्मक राजनीति कर रहा है। तो क्या आज जो प्रस्ताव आया है उसमें कोई ऐसी चर्चा हुई है कि अगर सभी राज्यों का सभी राजनीतिक दलों का सहयोग मिले तो जो विकास कार्य या जिस तरह से हम आगे बढ़ रहे हैं इसमें और तेजी आ सकती है? क्योंकि ये आरोप बीजेपी लगाती रही कि बहुत सारे दल हैं वो मतलब रोड़े अटकाने का काम विकास में करते हैं।
देखिए, समीक्षा तो आप लोगों की मदद से हम करवाना चाहते हैं देश में। एक कॉन्ट्रास्ट एनालिसिस आप ही लोगों की दायित्व है करने के लिए। बाकी रहा हम किसके लिए कर रहे हैं, देखो प्रजातंत्र में कोई चीज किसी की जागीर नहीं होती। कुछ लोगों के मन में गलतफहमी रहती है कि हम बैठ जाए कुछ, कुछ समय के लिए तो हमारी जागीर हो जाती है, ऐसा हम मेरे प्रधानमंत्री तो इसे कतई उसकी विश्वास नहीं करते हैं। इसीलिए घर दें तो सभी को दें, बिजली दें सभी को दें, गैस लगाएँ सभी को दें, बैंक खाता खोले सभी का खोले, गरीब कल्याण योजना में अन्न पहुंचाए सभी को पहुंचाए, कोई भेदभाव रखे बिना हम हमको वोट देने वाले राज्य, हमको सत्ता में नहीं पहुँचाने वाले राज्यों को भी प्रधानमंत्री जी ने, इसीलिए हमने कहा सबका साथ सबका विकास। बाकी कुछ लोगों के मन में स्थायी रूप में नहीं, अस्थायी रूप में कुछ भ्रांति रहती है। धीरे धीरे जो कहते हैं कि मतदान परिष्कार धीरे धीरे होता है, प्रजातंत्र भी ऐसे लोगों को सबक सिखाती है। धीरे धीरे भारतीय जनता पार्टी की ताकत देश में बढ़ रही है। देश की जनता की आस्था की केंद्र बीजेपी हो रहा है और मोदी जी उसकी नेता है।
भाई साहब।
सर मेरे दो प्रश्न हैं। एक ये है कि ये जो प्रस्ताव आया है इकोनॉमिक रेजोल्यूशन के लिए, इसमें ये 80 करोड़ जो डिपेंडेंट गवर्नमेंट पे हैं उनको 40 40 करोड़ तक लाने का कुछ प्रयास चल रहा है।
क्या अस्सी करोड़, फोर्टी करोड़,
आज जो 80 करोड़ ये गरीब कल्याण के बेनिफिशियरीज जो हैं उसको क्या कम करने का,
फोर्टी करोड़ कहाँ से आया? पच्चीस महीने से हम देश की अस्सी करोड़ जनता को लगभग दो लाख करोड़ से ज्यादा पैसे, दो लाख साठ हजार करोड़ से ज्यादा खर्चा करके अन्न पहुँचा रहे हैं। ये भारतीय जनता पार्टी का ही सरकार कर रही है, मोदी जी का ही सरकार कर रही है।
क्या ये डिपेंडेंस कम करने का प्रयास?
मैं स्पष्ट रूप में फिर विनम्रता से मेरे पॉइंट ऑफ व्यू को कह रहा हूँ, अस्सी करोड़ लोगों को भारतीय जनता पार्टी पिछले पच्चीस महीने से कोरोना की क्राइसिस को ध्यान में रखते हुए सेवा करते आ रही है।
मुद्रा बैंक कब स्टार्ट कर रहे हैं?
Payal Mehta.
Uh, sir, you are lauding the efforts being made by your government as far as the economics of the country is concerned. But the opposition is asking one question: if that is the case, then why is the price of rupee falling constantly? Why is the GDP in such a bad space?
While I am not an economist, but let me give a political answer to that. This unprecedented crisis not limited to India only. एक वैश्विक संकट में एक प्री कोरोना थोड़ा विश्व की अर्थनीति को जो थोड़ा पब्लिक पॉलिसी की प्रैक्टिशनर के नाते पढ़ा होगा तो उस समय की स्थिति को थोड़ा याद करें। फिर कोरोना, ऐसा विश्व में कोई देश नहीं था जो डिसरप्टिव पाथवे में नहीं गया। फिर उसके बाद पूरा समूचा यूरोप में उथल-पुथल हो रही है यूक्रेन के कारण।
एक एनर्जी के नाम पे ग्लोबल कमोडिटी की प्राइस स्काई रॉकेट, ये सारे विश्व की अर्थनीति को हानि पहुंचा रही है। उस समय में भारत के बारे में मैं बहुत बड़ी बात नहीं कह रहा हूं, विश्व की तथाकथित विशेषज्ञों ने, नोबेल विजेताओं ने मेरे प्रधानमंत्री के ऊपर टीका टिप्पणी किया था कि मोदी किस रास्ते पे देश को ले जा रहा है। ये 2020 सितंबर अक्टूबर की अखबारें और आप लोगों की लिखी हुई न्यूज को थोड़ा आप खुद उठा के देखो। मैं किसी के नाम लेना उचित नहीं मानता हूं, मर्यादा नहीं होता है। आज स्थिति क्या है? यह कहा गया था कि भारत में भुखमरी आ जाएगी, भारत में रॉयट्स हो जाएंगे, भारत में एक तबाही मच जाएगा। आज भारत की कामकाज तेजी से बढ़ रहा है, भारत में निवेश बढ़ रहा है, भारत की इकोनॉमिक ग्रोथ 8% प्लस है। दुनिया की तमाम एजेंसी इसी को हॉटस्पॉट मानते हैं। इसी विषय में मैं एक ग्लोबल क्राइसिस के उत्तर एक आइसोलेशन में भारत को ही एक पर्टिकुलर एंगल से ना देखे, मैं आपको भी पायल निवेदन करता हूं।
Liz Mathew, Indian Express.
Sir, uh, uh, more than 300 uh, party leaders from across the country were there in the National Executive. Did anybody express any concern about the rising prices or inflation in the meeting during the discussion?
You know, you should, everybody has appreciated Prime Minister Modi's effort, how he has handled in the difficult position. कल ही हमने एक बड़ा निर्णय किया है। कल ही प्राइस राइज को संबंध में विंडफॉल टैक्स कल हमने लगाया एनर्जी के ऊपर। गरीब कल्याण, जनता कल्याण, मध्यवर्गीय इंटरेस्ट मोदी सरकार के लिए पैरामाउंट है, उसमें कोई समझौता नहीं होगा। हमें निर्णय करना आता है, मोदी जी सही समय में लोगों के हितों में निर्णय करते हैं, ये बार-बार प्रमाणित किया है। कल भी हमने जिम्मेदारी लिया है। भारतीय जनता पार्टी के एग्जीक्यूटिव मोदी जी के इस निर्णय को सराहना किया और मजबूती के साथ उनको, उनके साथ खड़ा रहा कि आपकी दिशा सही दिशा है।
Vikas Chandra, News Nation.
Sir, sir प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना से संबंधित मेरा सवाल है कि इसको लेकर के पूरी दुनिया में सराहना हुई, गरीबी भी इससे कम हुई। सवाल यह है कि क्या पार्टी की तरफ से ऐसा कोई प्रस्ताव है कि इस योजना को और भी आगे तक ले जाया जाए, क्योंकि सरकार की अपनी एक नीति होती है।
देखिए, प्रधानमंत्री जी स्वयं ही हमारी नेता है, इसलिए उनको हमें भरोसा है उनके ऊपर। वो देश की आवश्यकता, लोगों की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए सही निर्णय सही समय पे करेंगे।
Pragya Kaushik, CNN.
Sir, you have praised Prime Minister's model of governance, but this is also a platform where you discuss debate the challenges that.
Uh, that uh, country might be facing in coming time in future. So were there any concern and challenges that were discussed there, sir?
प्रज्ञा, अभी तो हम गरीब कल्याण और आर्थिक संकल्प की प्रस्ताव के बारे में मेरे को मेरे दोनों मित्रों ने आदेश दिया है। मैं सारे विनम्रता से कोशिश कर रहा हूं उसी का एड्रेस करने के लिए। आप और कुछ पूछ रहे हो?
Pratul Davik,
इकोनॉमी पे चर्चा हुई, आपने प्रस्ताव लेके आए, इसमें जो एक कंसर्न सरकार के प्रति रहता है वो था जॉब क्रिएशन और अनएम्प्लॉयमेंट का, उसको लेके कोई जिक्र है या चर्चा हुई इस प्रस्ताव में?
इस प्रस्ताव में हमने फिर हमारी प्रधानमंत्री जी की और हमारी सरकार के एक पॉइंट को हमने री अट्रेट किया है कि आने वाले साल डेढ़ साल में हम 10 लाख नौकरी, सरकारी नौकरी की हमने प्रोसेस शुरू कर दिया है। अग्निपथ के बारे में कल प्रस्ताव की जब मॉडिफाइड कॉपी कुछ प्रस्ताव की मैंने मोटा मोटा कुछ खाका आपके सामने रखना रखा, जो कल फाइनल एग्जीक्यूटिव का प्रारूप आ जाएगा उसमें से आपको डिटेलिंग रहेगा। अग्निपथ को भी हमने अप्रिशिएट किया है, जॉब क्रिएशन को भी अप्रिशिएट किया है। आखिर ये गति शक्ति को अगर हम प्रोजेक्ट को सीमलेसली इंप्लीमेंट करा पाएंगे, नया जॉब्स उसमें आ रहे हैं, हम ग्लोबल सर्विस इंडस्ट्री में हमारी एक्सपोर्ट बढ़ रही है, ये और भी आने वाले दिनों में बढ़ेगा। इलेक्ट्रॉनिक्स गुड्स की एक्सपोर्ट हमारा बढ़ रहा है, उसमें से जॉब हमारे पास आएगा। इस बीच में हमारी माइंस एंड मटेरियल से, मिनरल सेक्टर की, मेटल सेक्टर की एक्सपोर्ट बढ़ी है, उसी में से देश में जॉब आ रही है। ये सारे हमारी जॉब के बारे में इस प्रस्ताव में उल्लेख भी है।
Piyush Tripathi, one minute, Piyush Tripathi, Republic TV.
Sir, Piyush Mishra.
हाँ,
Sir, I would like to ask one question about the vaccination program. You mentioned about the fact that India is now almost vaccinated.
इसके
So can we now say that India is a vaccinated country?
देखो, एक डायनेमिक भारत जैसे एक सौ पैंतीस करोड़ देश में हमने कहा कि हमने एक सौ इक्यानवे करोड़ डोजेस लगाया है, ऐसा इस ये नियर टोटल है। इसलिए ये क्लेम करना क्योंकि हंड्रेड परसेंट हो गया, इसे नियर टोटल।
अब अंतिम दो सवाल हैं मिलाप से बताइए।
विकास सर, आपने कहा अभी 10 लाख रोजगार हम डेढ़ साल में देने, देने वाले हैं,
हाँ,
सरकारी
सरकारी रोजगार। तो प्रधानमंत्री जी ने वादा किया था कि हर साल 2 करोड़ रोजगार देंगे। 8 साल हुआ, आपने कितने रोजगार दिए, इसकी जानकारी थोड़ी दे दीजिए।
नहीं नहीं, इसकी स्ट्रैटेजी मैंने कहा देखो,
विपक्षी दल पूछ रहे हैं, टीआरएस पूछ रही है।
नहीं नहीं, देखो कोई किसी को सब जिम्मेवार है, जिम्मेवारी में हो सब अपना उत्तर दे। मैं बड़े नम्रता के साथ कहूँ, इसी साल मैंने कहा ना कि भाई देखो, कई लोग, मैं बहुत आप ही के अखबार में भी छपा होगा या आप ही चैनल में चली होगी, 2020 अक्टूबर नवंबर, सितंबर अक्टूबर नवंबर की so called intellectual and experts की कमेंट आप पढ़िए। उसके बाद इसी साल मेरा बजट जो इस बार आई है निर्मला जी सीतारामन जी ने लाए हैं। Highest ever public spending on from the budget, 5 lakh crore से ज्यादा विकास पे खर्चा करने की हमने व्यवस्था किया है। कोरोना के समय में highest ever capital spending by government treasury, ये सारे सीधा सीधा जॉब से रिलेटेड है। अगर इस देश में क्राइसिस एक्यूट होता तो सोशल हार्मोनी इस स्थिति में नहीं रहती। इसलिए कुछ लोग जो एक एटमॉस्फेयर क्रिएट करना चाहते हैं, where are the jobs? This is the reality today. People are earning, government is taking care of the poor. There is a PLI scheme, there are lakhs and crores of rupees spent in the, from the government treasury for the capital spending for the projects. These are the evidence. Jobs has been created, people are engaged.
अंतिम प्रश्न है एबीपी से विकास भदौरिया।
धन्यवाद आपका बहुत बहुत। सर, मेरा सवाल ये है कि लोग चाहते हैं कि उनको सरकारी नौकरियाँ मिलें, लेकिन सरकारी नौकरियाँ लगातार कम हो रही हैं।
पूछिए सवाल।
ये एक बहुत चिंता का विषय है। भारत की जो युवा पीढ़ी है उसमें एक बड़ा तबका है जो ये सब चाहता है कि उसको सरकारी नौकरी मिले। क्या इस विषय पर इस प्रस्ताव के दौरान किसी ने अपनी बात रखी?
देखो, अ, विकास जी, आज तो हमने अपना विषय रख भी दिया लगभग, लेकिन आपने ग्रेटर प्रश्न उठा रहे हो। हमने प्रस्ताव में जॉब्स के बारे में एड्रेस किया, 10 लाख सरकारी नौकरी के बारे में कहा, ये भी कहा कि इन्हीं दिनों में, क्योंकि ये डिबेटेबल विषय है, आपका एक व्यू पॉइंट है, मैं आपको आदर करता हूँ, हमारा कुछ असेसमेंट है। मैं लगभग आज जो विभाग देखता हूँ युवा और छात्रों की विभाग है शिक्षा के नाते। इसी कोरोना के दौरान भारत में 100 यूनिकॉर्न भी हुए हैं, वहां भी रोजगार सृष्टि हुई है, निवेश आई है। इसलिए ये जो आप, अपना अपना इंटरप्रिटेशन है, आप जैसे विद्वान व्यक्ति को मैं डिस्प्यूट क्यों करूं, लेकिन मेरे धारणा of youth aspiration is something else.
कल 10 बजे पुनः हम लोग मिलेंगे, लेकिन एक जी हिंदुस्तान से प्रश्न था। अंतिम।
सर, एक एक सवाल मेरा ये है गरीब कल्याण को लेकर, गरीब कल्याण प्रस्ताव को लेकर सर, कि गरीब कल्याण प्रस्ताव आपने पास किया, आपने ये कहा कि 8 साल में प्रधानमंत्री ने गरीबों के लिए ही काम किया है। 2014 से लेकर 2022 तक महँगाई जिस तरीके से बढ़ी है, चाहे वो गैस की हो, चाहे वो खाद्य पदार्थों की हो, पेट्रोल डीजल की हो, लगातार विपक्ष इसको लेकर आपको घेरता भी रहा है, तो इस महँगाई को लेकर आप क्या कहेंगे?
नाम, नाम नहीं वहाँ से पीछे से।
देखो, ये कोई भी विषय कोई मैं क-, अंडर द कारपेट नहीं कर रहा हूं। आप थोड़ा इसको कहते हुए 14 की पहले इन्फ्लेशन की डिजिट क्या था, परसेंटेज में आज क्या है, देखो थोड़ा। उस समय की क्राइसिस, उस समय की समस्या, उस समय की चैलेंजेस को आज के समय के साथ तुलना करो।
कोरोना जैसे ग्लोबल क्राइसिस, अनप्रेसिडेंटेड क्राइसिस के उपरांत हम बैठे हैं। कौन सी देश की इन्फ्लेशन कहाँ खड़ा है और कौन सी देश की ग्रोथ कहाँ खड़ा है, ये सारे प्रमाण में है। ये सिर्फ विपक्ष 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 को मैं शुभेच्छा देता हूं, थोड़ा थोड़ा कम से कम कभी ना कभी पॉजिटिव हो जाने से उन्हीं के फायदे में है।
पहले दो बोल ले ले लेने।
हमने पिछले बार पेट्रोलियम प्राइस की रेट घटाई टैक्स से, क्या विपक्ष ने घटाया? मैं नहीं पूछ रहा हूं, वो उनको जाने, उनकी प्रजा उनको तय करेगी उनके बारे में। चीजों को एक आप जैसे पढ़े लिखे विद्वान पत्रकार थोड़ा अपना होमवर्क रिसर्च बढ़िया से करके हमको कटघरे में खड़ा करो।
पनीहरन हंस इंडिया।
Sir, this is Panigrahi.
Ji.
Sir, I want to ask you one thing. Uh, the, I want to talk about the practical side of it. The Ministry of Civil Aviation wanted to create 1 lakh remote uh, pilots in the country, particularly related to agriculture sector. But you know, uh, the training of the uh, remote pilot is somewhere about 90,000. How can a person with an intermediate qualification can afford that kind of training? And how you are going to create 1 lakh pilot in a
I could not get your question. Really, I could not get your question. I think you're talking about uh, drone.
Yeah, yeah.
You're talking, pilot is something else, drone operator is something else.
Yeah, yeah. No, I'm talking about the remote pilot, pilot training only. Means a drone, drone pilot.
Drone, drone operator.
Yeah.
No, no. Recently, my government has come out with a very progressive and very path-breaking policy on drone. No, I think India may be, I am not so sure, but I am, I am, my confidence is that India may be the first country to come out with a clear-cut, multi-dimensional drone policy. Drone will be no more used for some uh, small things. Drone will be used for logistic. Drone will be used for...
No, sir, I'm talking about only agriculture sector.
No, no, I'm, why you are so hurry? I, I listen your question very patiently. Let me answer. If you not convinced, then I will again listen your question. The policy cannot be, yes, agriculture is the priority sector because we want to, if you go by single example, the pesticide, the conventional method of uh, spraying pesticide is very challenging. I am not saying it's very dangerous, but it's very challenging. But in drone, it will be minimal and it will be precise. The precision technology used through drone. So agriculture is the priority one, but not only agriculture. In the difficult area, all kind of logistic will be now implemented through drone technology. So drone is an emerging area. I am in charge of Ministry of Skill Development. So I am creating that ecosystem. My ministry is creating that ecosystem.
how to create the capacity manpower. These are some frontier new area. Drone operator, drone maintenance, drone owner, all this all put, putting together is creating new employment and economic opportunity, and therefore we come out with a policy and it will grow and it will create lot of jobs.
Snehal Joshi.
Sir, Agnipath जो है वो स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम भी कह सकते हैं, लेकिन जॉब कहकर उसका दिशा भूल हो रही है, ऐसा नहीं?
I think आपने शायद, अ, सेना के एक प्रमुख अधिकारी पुरी साहब की स्टेटमेंट या डोभाल साहब की स्टेटमेंट अगर आप आज भी देख लोगे तो शायद उसकी उत्तर प्रोफेशनली आपको मिलेगा। बहुत क्लियर बात है, ये कोई स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग नहीं है। जो चार साल आएँगे अग्निवीर बन के, उनको अगर दसवीं पढ़े होंगे तो उन्हीं को सीधा-सीधा बारहवीं की सर्टिफिकेट मिल जाएगा। नेश-, राष्ट्रीय शिक्षा नीति में, एनईपी में ये प्रोविजन रखा गया है, ऑन जॉब एजुकेशन की फैसिलिटी हो सकती है। आपकी सारी ये कैमरामैन मित्र, ये सब स्किल पर्सन है, सबके एकेडमिक बैकग्राउंड एक नहीं है, कोई टेंथ पास किया है, कोई ट्वेल्थ पास किया है, कोई ग्रेजुएट है। अगर टेंथ वाले ये काम करते करते सिनेमाटोग्राफी में आज की पॉलिसी हम लेके आ रहे हैं, अगर ये क्रेडिट सिस्टम पे आगे बढ़ता है तो ये ऑटोमेटिकली थोड़ा मिनिमल परीक्षा देके डिप्लोमा हो सकता है, डिग्री कर सकता है। ये this is the new education policy, national education policy envision by prime minister Modi. उसी को हम अग्निवीर में फिट इन कर रहे हैं। अग्निवीर में काम करते हुए दसवीं वाले को बारहवीं की सर्टिफिकेट ऑटोमेटिक मिल जाएगा। बारहवीं पढ़ा हुआ व्यक्ति अगर चाहेगा तो डिप्लोमा कर सकता है, डिग्री किया हुआ व्यक्ति चाहेगा तो मास्टर्स कर सकता है। इसलिए कोई स्किल डेवलपमेंट नहीं है। उसके अलावा स्किल की नया टेक्नोलॉजी भी आ चुका है। मैं विजुअलाइज कर पा रहा हूं, आने वाले अठारह साल के बाद हमारा कार्य समिति यहाँ हो रहा है, जल्द ही हम दोबारा कार्य समिति के लिए दो चार साल के बाद आएँगे, तब हैदराबाद में एक भी कैमरा नहीं होगा, सभी के हाथ में फाइव जी की छोटा सा मोबाइल फोन होगा। ये स्किल सब हम आपको देने वाले हैं, वही है अग्निवीर।
यतीन्द्र शर्मा।
अरे वो नया, नया टेक्नोलॉजी आ जाएगा।
यतीन्द्र शर्मा, बहुत बहुत धन्यवाद।
सर मेरा एक सवाल है, आपने तमाम उपलब्धियाँ गिनाई, तमाम उपलब्धियाँ आप गिना रहे हैं, लेकिन राहुल गांधी का कहना है कि आपने जो जीएसटी सिंपल टैक्स होता था उसको गब्बर सिंह टैक्स बना दिया और उनकी सरकार आएगी तो जॉब और बिजनेस दोनों को रिवाइव करेगी।
देखो, मैं आपको कई बार वित्त मंत्री जी ने कई बार जीएसटी की सक्सेस के बारे में, जीएसटी काउंसिल जिसमें उन्हीं की पार्टी की लोग भी सदस्य होते हैं, भारत में टैक्स देना एक डर होती थी, आज लोग टैक्स खुशी से देते हैं, सेलिब्रेट करके देते हैं। भारत की आमदनी बढ़ी है और गरीब कल्याण में लग रहा है। Thank you.
कल दस बजे पुनः हम मिलेंगे।
ये आखिरी आखिरी पीसी थी अभी होगी और।